आगामी 19 अप्रैल को प्रथम चरण का मतदान होना है। इस चरण में पश्चिम यूपी के लोकसभा सीट शामिल है। पश्चिम यूपी किसान आंदोलन का केंद्र रहा है। एनडीए में हाल ही में शामिल हुए रलोट का ये घर है। इसके साथ ही बीएसपी का भी ये घर है। क्या होगा यहाँ इंडिया गठबंधन का हाल और क्या रहेगा मतदाता का मूड, इस पर HornbillTV के राजनीतिक संपादक ऋषि भारद्वाज ने इंडिया गठबंधन में शामिल एनसीपी की यूपी अध्यक्ष धनंजय शर्मा से की खास बातचीत। आइए देखते हैं।
प्रथम चरण के मतदान में 19 तारीख को पश्चिमी उत्तर प्रदेश में वोट डाले जाएंगे और इसके बाद ही एक चीज़ ये भी तस्वीर साफ हो जाएगी कि आखिर जो लोग वोट डालने निकलेंगे तो उससे ये पता चल जाएगा कि लोगों का रुझान क्या है, क्योंकि कहा यह जाता है कि जितना ज़्यादा लोग बाहर निकलते हैं वोट देने के लिए तो हमेशा वो बीजेपी के पक्ष में रहता है और पश्चिम को वैसे भी माना जाता है कि वो बहुजन समाज पार्टी का गढ़ रहा है। तो ऐसे में आज हमारे साथ बात करने के लिए एनसीपी के प्रदेश अध्यक्ष धनंजय शर्मा मौजूद है और उनसे हम ये जानेंगे कि आखिर मायावती इस बार इतना शांत क्यों है। धनंजय जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
सबसे बड़ी बात यह है कि इस बार उत्तर प्रदेश नहीं पूरे देश में केवल चुनाव India alliance versus Bharatiya Janata party alliance है, इंडिया अलायंस। दूसरी चीज़ की जो उत्तर प्रदेश के पश्चिम के चुनाव की बात आप कर रहे हैं, आज भारत बहुजन समाज पार्टी पूरी तरीके से बिल्कुल मतलब जैसे बिल्कुल सुस्त टाइप की पड़ गई है पूरी पार्टी, पूरा कैडर। जिस तरह की देखिए मायावती 19 तारीख को पोलिंग होने वाली है, आज तक मायावती की कोई बड़ी मीटिंग पश्चिम की तरफ नहीं हुई है। इससे साफ जाहिर होता है कि उसके उनके वोटों में, उनके संगठन में कोई उतना अब दम नहीं बचा जो उनका मतदाता है। आज वो चाहता है कि एक परिवर्तन हो, इस देश में परिवर्तन हो, और उस परिवर्तन के लिए वो वोट डालने निकलेगा। और जाहिर सी बात है कि जो इंडिया अलायंस चल रहा है वो लोग इंडिया अलायंस को देंगे, क्योंकि बहुत सी चीज़ें जो सामने आई है, जो निजीकरण की बात हो, आरक्षण की बात हो, एक डर है लोगों के अंदर कि अगर भारतीय जनता पार्टी उन्नीस चौबीस में आई तो आरक्षण खत्म हो जाएगा।
धनंजय जी, एक चीज़ आप कह रहे हैं कि बहुजन समाज पार्टी बहुत ज़्यादा सुस्त बैठी हुई है, मायावती निकल नहीं रही है, लेकिन जो आंकड़े हैं अगर आप उनको देखेंगे तो इस समय जो सबसे अमीर प्रत्याशी हैं वो बहुजन समाज पार्टी के पूरे देश में, तो इसको क्या माना जाए?
देखिए, सबसे बड़ी बात क्या है कि आप 2019 का चुनाव ले लीजिए, चाहे 2014 का चुनाव ले लीजिए, 2019 में समाजवादी पार्टी के साथ मायावती का गठबंधन था, मायावती मीटिंगें कर रही थी, निकली, जिसकी वजह से उनकी 10 सीटें आई, जहां पर वो जीरो हो गई थी लोकसभा में, उसके बाद 10 सीटें आई। आज की डेट में मायावती कहीं कोई आप बड़ी मीटिंग बता दीजिए जो उन्होंने कंडक्ट की हो या उनके साथ कोई अलायंस आने को तैयार हो।
वो इंडिविजुअल एक तरीके से बीजेपी की लोग जान चुके हैं कि बीजेपी की बी टीम के रूप में काम कर रही है।
इंडिया गठबंधन की तरफ से काफ़ी बार हो रहा था कि मायावती को लेकर आएंगे साथ में, लेकिन वो आई नहीं। तो
वही प्रयास हुआ, प्रयास हुआ इंडिया गठबंधन की तरफ से प्रयास हुआ, कांग्रेस की तरफ से प्रयास हुआ। हमारे शरद पवार जी ने भी कई बार कहा, कई लोगों ने कहा कि गठबंधन में आए तो उनको जो एक सीटें होंगी वो तय की जाएंगी, लेकिन वो नहीं आई। और जिस हिसाब से वो साइलेंट हैं, इस हिसाब से लग रहा है कि उनका मतदाता जो आरक्षण का खौफ है, जिस तरीके से निजीकरण भारतीय जनता पार्टी कर रही है, एनडीए गवर्नमेंट कर रही है, जिस तरीके से फोर्थ क्लास और तृतीय श्रेणी की नौकरियां पूरी निजीकरण पर जा रही हों, इस आधार पर आरक्षण खत्म होने के डर से, आरक्षण को कायम रखने से, बाबा साहब भीमराव के अंबेडकर के संविधान को जिंदा रखने के लिए जो उनका वोटर है वो उनके सम्मान में इंडिया गठबंधन को वोट देगा। ये पूरा हम लोग आश्वस्त हैं। और एक चीज़ और है कि देखिए, एक नई चीज़ कि यूथ का जो इस समय मायावती का जो लीडरशिप थी, उस यूथ के लीडरशिप पर कब्जा कर चुके हैं चंद्रशेखर, और चंद्रशेखर केवल एक ही सीट पर सिमट गए कि खुद पे लड़ने पर। इसलिए वो वोटर लोकसभा में वो जान रहा है कि राहुल गांधी के नेतृत्व में, इंडिया अलायंस के नेतृत्व में जो टीम चल रही है उसी के साथ चलने से फ़ायदा है। और इसीलिए वो वोट आप देखिएगा कि पश्चिम से जो शुरुआत होगी वो आखिरी तक जाएगी और वो सारा वोट इंडिया गठबंधन को जाएगा परिवर्तन के लिए।
तो आपको क्या उम्मीदें लग रही हैं? आज 9 तारीख हो गई है, 19 तारीख को जो है वोटिंग होनी है, तो आपको कैसे, मतलब क्या लग रहा है कि जो पश्चिम जो है क्या संदेश देने वाला है?
पश्चिम ये संदेश देने जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में बयार चल चुकी है इंडिया गठबंधन की, और इंडिया गठबंधन के अंडर में जितने भी छोटे बड़े दल हैं सब एक साथ होकर 2024 में परिवर्तन परिवर्तन की लहर ला रहे हैं। बस 2024 में परिवर्तन होने जा रहा है, इसकी लहर चल चुकी है।
तो मुझे ये बताइए ना, जितने भी सर्वे आ रहे हैं, जितने भी सर्वे को देखने को मिल रहा है, वो चाहे न्यूज़पेपर हो, न्यूज़ चैनल हो या और भी जो सर्वे एजेंसीज हैं, वो तो ये कह रही हैं कि भारतीय जनता पार्टी अकेले दम पर 70 प्लस लाएगी और एनडीए को मिला के 2-3 सीटें और हो जाएंगी। तो उनके हिसाब से तो विपक्ष जो है 1, 2 या 3 ऐसे ही।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि जो भी सर्वे रहा हो, सर्वे पर बहुत ज़्यादा फोकस इसलिए नहीं होता क्योंकि वो बहुत कम परसेंटेज पर किया जाता है सर्वे। जहाँ पर 22 लाख एक लोकसभा में मतदाता है, 22 लाख 23 लाख इस तरह का मतदाता है, वहाँ पर सर्वे आप कर रहे हैं 20,000, 30,000, 50,000 लोगों में, तो 50,000 लोगों के निर्णय पर आप ये नहीं कह सकते हैं कि 22 लाख मतदाता जो है वो निर्णय उसका डिसीजन है। दूसरी चीज़ कि जब 10 साल की गवर्नमेंट हो जाती है तो उसके फ़ायदे नुकसान ये सब जनता में एक मैसेज रहता है। आज जनता जान चुकी है कि जब सेना में आप समझिए निजीकरण पहुंच गया है, जहां पर सेना में वीर सैनिकों के लिए केवल चार साल के लिए, पाँच साल के लिए नौकरी बची है, जहां पर परमानेंट की व्यवस्था ख़त्म हो चुकी है, जहां पर आप समझिए कि जो पेंशन व्यवस्था ख़त्म हो रही है, जहां पर फोर्थ क्लास थर्ड क्लास के लिए निजी कंपनियों का जो मतलब कि अब कंपनियों को दिया जा रहा है, इस आधार पर लोगों को लग रहा है कि आरक्षण व्यवस्था ख़त्म हो जाएगी, निजीकरण हो जाएगा, ना मजदूरों को मजदूरी नहीं कायदे से मिलेगी, कंपनी राज हो जाएगा। इसलिए देश में नए परिवर्तन की लहर है और जो फोर्थ क्लास एम्प्लाई है, जो रिजर्वेशन सिस्टम है, उसको कायम करने के लिए बाबा संविधान, बाबा भीमराव अंबेडकर के संविधान को जिंदा रखने के लिए, इसीलिए राहुल गांधी ने भी यात्रा निकाली और सब लोग उसका सहयोग भी कर रहे हैं कि न्याय, संविधान बचाओ, देश बचाओ के साथ ही ये चुनाव है।
एक आखिरी सवाल है कि राम मंदिर आंदोलन आप जान ही रहे हैं, हम लोग बचपने से देखते आ रहे थे राम मंदिर आंदोलन और उसका बड़ा असर भी रहा है, और अब जबकि भव्य दिव्य राम मंदिर बन चुका है तो आपको क्या लगता है कि इसका कितना असर देखने को मिलेगा ये जो पहले चरण की जो वोटिंग होगी उसमें और बाकी के चुनावों के दौरान?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि राम आंदोलन, राम आंदोलन के बाद
एक मिनट, इसमें एक चीज़ और भी जोड़ेंगे कि विपक्षी पार्टियों के जो बड़े नेता रहे हैं, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, उसके जो नेता रहे हैं वो अपनी पार्टियों पर आरोप लगा रहे हैं कि वो सनातन विरोधी हैं, वो रामलला के दर्शन करने नहीं गए। तो ऐसे में आपको क्या लगता है, ये ये मेरा सवाल इसको साथ में ही और जोड़ लीजिएगा आप।
देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि हम दूसरे की पार्टी के फंक्शन में क्यों जावें। राम हम सबके हैं और घट घट में बसे हैं। अगर हमसे कोई आदमी कहे, जैसे हम कोई कार्यक्रम करा रहे हैं, हम राम मंदिर का हम कहें बीजेपी के मोदी जी आवे तो काहे आएंगे वो?
तो मतलब आप ये कह रहे हैं कि ये राम मंदिर जो बना है वो भारतीय जनता पार्टी राम मंदिर, ये पूरा नाम है इसे?
नहीं, मेरा ये है कि भारतीय जनता पार्टी धर्म का निजीकरण कर रही है, वो भगवान को भी अपना प्रोडक्ट में रख रही है कि राम उन्हीं के हैं और किसी के नहीं। तो सबसे बड़ी बात है, राम घट घट में है और सबके बसे हुए हैं, मन में है। और हम लोग तो भाई तुलसीदास जी ने कहा है कि जा पर कृपा राम की हुई ता पर कृपा करे सब कोई, और प्रभु राम की कृपा सब पर है। राम जी अगर इतने निम्न उसके होते, इतनी छोटी सोच के होते, ठीक है, और राम मंदिर, राम मंदिर का आंदोलन और उसके बाद जो उसमें चंदा लोग खा गए, उसकी ज़मीन बेच के खा गए, ठगी कर ली। भाई राम आंदोलन के जो मेन हीरो थे वो सब गायब कर दिए गए।
सबसे बड़ी बात कि राम आंदोलन के जो मेन हीरो थे वो पूरे मंदिर निर्माण में गायब रहे। ये तो एक दुर्भाग्यपूर्ण विषय है, उनको नहीं इनवाइट किया गया, उनको नहीं बुलाया गया।
तो ये बताइए कि जो बालक राम की छवि है, ये 19 तारीख को क्या भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में वोट देने के लिए लोगों को प्रेरित करेगी?
देखिए, एक तरीके से मैं बताऊं, एक तरीके से भगवान राम जी का भी राजनीतिकरण करा गया। साउथ के भगवान जो है, देखिए उनका रंग अलग होता है और इधर के भगवानों का रंग अलग होता है, लेकिन केवल वोट के लिए भगवानों का रंग में बदलाव किया गया। इसलिए सबसे बड़ी बात, और दूसरी चीज कि मैं एक ही चीज जानता हूं कि जहां पर हीरोज की कदर ना हो, राम मंदिर के आंदोलन की हीरोज की कदर ना हो, और दूसरे लोग आके हीरो बन गए। भाई अगर ये डिसाइड हो रहा है कि न्यायपालिका ने राम मंदिर का आदेश दिया, तो आप काहे के लिए बता रहे हो कि ये मैंने बना दिया? भाई वो तो न्यायपालिका ने सारा निर्णय किया, न्यायपालिका मंदिर भी बनवा रही है, मस्जिद भी बनवा रही है।
बात आपकी बिल्कुल सही है कि जब एक व्यक्ति विशेष के लिए ये कहा जाने लगे कि जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, मतलब आप मतलब इसको राजनीति से ना जोड़ के अगर दूसरी तरह से देखें कि कोई व्यक्ति इतना सुप्रीम पावर हो गया कि वो भगवान राम को लाने वाला हो गया, तो इसका क्या मतलब, आपको क्या लगता है कि विपक्ष इसको मुद्दा बना पाएगा या कि राम मंदिर को देख के ही वोटिंग होगी?
ये सबसे बड़ी बात है, मैं तो एक चीज़ जानता हूं कि जिसने भी इस धरती पर भगवान बनने की कोशिश की, और इसके बहुत बड़े बड़े उदाहरण हैं, चाहे आप अकबर को देख लीजिए, अकबर सम्राट कहे गए, दीन इलाही धर्म चलाया, अपना धर्म चलाने लगे, खत्म हो गए। वो धर्म कहाँ गया? कहीं गायब हो गया पूरा। इसी तरीके से जो लोग भगवान बनने की कोशिश जो जिन लोगों ने धरती पर की है, उनका विनाश ही हुआ है। भगवान भगवान है, और भगवान का स्वरूप भगवान पुरुषोत्तम राम और ये सब जो करेक्टर है, ये किसी के पास नहीं आ सकता है। इनकी चरणों के धूल भी नहीं आदमी बन सकता है भगवान के, क्योंकि वो करेक्टर, वो परमात्मा का स्वरूप, और जो भगवान बनने की कोशिश, जो लोग उनको भगवान बनाने की कोशिश जो चापलूसी कर रहे हैं कि आसमान में उड़ने वाले मिट्टी में मिल जाएगा, वो देते हैं भगवान को धोखा, इंसान को क्या छोड़ेंगे।
धनंजय, एक चीज़ बताइए कि आपको क्या लगता है कि जो पहले चरण की ये जो वोटिंग होने जा रही है, इसमें इंडिया गठबंधन को कितनी सीटें मिलेंगी?
हमारी राय में यह है कि जो लोग इंडिया गठबंधन को कम आंक रहे हैं, मैं कैलकुलेशन से ये नहीं कह सकता हूं कि इतनी सीटें मिलेंगी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी से ज़्यादा मिलेंगी। और उसका सबसे बड़ा मैसेज गया कि इतने बड़े मंच में पश्चिम में आपने जयंत को रखा और जयंत की मीटिंग नहीं कराई गई, भाषण नहीं कराया गया।
तो वो भी मैसेज एक गया है लोगों के बीच में कि एक इतने बड़े नेता को आपने ज्वाइन कराया, बीजेपी ज्वाइन कराया और उसका भाषण अगर इतने बड़े मंच से नहीं होता है, वो भी मैसेज जा रहा है। और किसान आंदोलन पश्चिम से शुरू हुआ है, पश्चिम की जान है, इसीलिए किसान आंदोलन और किसान अपने हक में एनडीए इंडिया अलायंस को देंगे, क्योंकि हम लोगों ने कहा है कि हम उनकी सारी मांगे पूरी करते हैं।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका इस चर्चा के लिए। और सबसे अच्छी बात जो ये निकल कर आई है कि राम किसी के नहीं है, राम सभी के हैं। तो ये तो खैर सभी को ही पता है कि राम ने अपने को कभी नहीं बांटा, उन्होंने सबका हाथ थामा है और सबके लिए कुछ ना कुछ किया है। बहरहाल अब भगवान राम इंडिया गठबंधन के लिए पश्चिम से क्या संदेश लेकर आते हैं ये तो समय ही बताएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, नमस्कार।